MTTV इंडिया ने सोशल मीडिया के ऊपर जो fake news बहुत तेज़ी से वायरल हो रही हैं, जो झूठी होती हैं, उनको लेकर एक मुहिम शुरू कर रखी है, stop fake news या फिर stop fake post. और इस मुहिम को लेकर police का सहयोग भी हमें मिल रहा है। और rajasthan police, ajmer की police ऐसी FAKE पोस्टों के ऊपर क्या कार्रवाई करती है, इसकी ज़्यादा जानकारी अ, ajmer एसपी हमें दे रहे हैं। सर, लगातार सोशल मीडिया पर FAKE POST होती रहती हैं, उनको लेकर आपकी तरफ से कोई अपील?
देखिए, जब भी इस तरह की fake news हम लोगों को प्राप्त होती है, हमारी एक सोशल मीडिया सेल है जो अभी पिछले दिनों गठित की गई है, उसमें एक डेडिकेटेड टीम इस मीडिया सेल में लगी हुई है। जब भी fake news आती है हम लोग उसका खंडन करते हैं। दूसरा, अगर ये पता चलता है कि कौन इसका क्रिएटर है तो हम लोग उसके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई करते हैं। और जब भी fake news के माध्यम से किसी भी तरह का कोई माहौल बिगाड़ने का प्रयास किया है तो हम लोगों ने IT act में प्रकरण दर्ज किए हैं, मुलजिमों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। पिछले दिनों ऐसे कई प्रकरण मुझे ध्यान है, खासकर डिज्नीलैंड में कुछ बच्चों के गिरकर मरने की बात हो, चाहे एक्सीडेंट में बड़ी संख्या में कुछ लोगों की डेथ होने की बात हो ब्यावर में, ये सभी fake news थी। इसमें तुरंत हमारी मीडिया सेल ने अपनी तरफ से तुरंत इन चीज़ों पे कॉग्निजेंस लिया और कॉग्निजेंस लेकर के पब्लिक को हम लोगों ने बताया कि सब चीज़ ये फेक है। और मैं आपके माध्यम से ये भी कहना चाहूँगा कि जब भी इस तरह की कोई न्यूज़ आती है तो जो हमारी मीडिया सेल बना हुआ है उससे आप एक बार उसकी पुष्टि कर लें। पुष्टि करने के बाद ही मीडिया वालों को खासकर तभी कोई चीज़ आगे पब्लिक में आगे भेजने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ ऐसा नहीं हो कि कई बार आप बिना बात के कोई न्यूज़ आगे स्प्रेड कर दें और उससे माहौल ख़राब हो। हम लोग जब भी कोई इस तरह की न्यूज़ आती है उसका तुरंत वेरिफिकेशन करते हैं और वेरिफिकेशन करके पब्लिक को उसके जो फैक्ट्स हैं उससे अवगत कराते रहते हैं। और अगर कोई ऐसा प्रकरण आएगा जिसमें किसी आदमी की भूमिका संदिग्ध है या उसने गलत न्यूज़ को आगे स्प्रेड किया है तो निश्चित तौर पे वो कानून की परिधि में होगा और उसको उस चीज़ के गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे।
तो बिल्कुल, जिसे ajmer SP rajendra singh ने कहा है कि इस तरीके की कोई भी पोस्ट अगर वायरल की जाती है तो उसके ऊपर IT act के तहत मुकदमा दायर किया जाएगा। और हम भी आपसे ये अपील करते हैं कि ऐसी कोई भी पोस्ट अगर होती है तो उसमें तुरंत एसपी ajmer को टैग किया जाए और साथ में आप चाहें तो mttv india को भी वहाँ पर टैग कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि ऐसी fake news को रोका जाए। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर के साथ सुशील पाल, mttv india, ajmer.